दोस्तों, आज हम Dragonfly Doji Candlestick के बारे में जानेंगे। दोस्तों, यह एक पावरफुल बुलिश कैंडल है। इस कैंडल की विक नीचे की ओर बहुत लंबी जबकि ऊपर की ओर इसकी बॉडी बहुत ही छोटी होती है। इसका मतलब यह है कि सेलर्स ने प्राइस को नीचे ले जाने की बहुत कोशिश की, लेकिन बायर्स ने प्राइस को नीचे नहीं जाने दिया और अंत में स्टॉक अपने ओपनिंग प्राइस के आसपास जाकर ही क्लोज हुआ। दोस्तों, यह कैंडल ग्रीन और रेड दोनों कलर का हो सकता है। जब यह कैंडल डाउन ट्रेंड में बॉटम पर बनता है तो मार्केट के ऊपर जाने की संभावना होती है। Dragonfly Doji कैंडल बनने के बाद उसके हाई को कोई कैंडल क्रॉस करे तो ही हमें एंट्री लेनी चाहिए और stop loss dragonfly doji candle के लो के नीचे लगाना चाहिए।